वेल्लो फ्रेंड्स कैसे आप लोग हो पाप अच्छे होंगी तो आज का जो हमारा टॉपिक होने वाला है वो होने वाला है थ्रीडी डिजाइन के अंदर यहां हमें जो है सौफ्ट्वर यूज करने वाला हूँ वो है अडोब अलिस्टेटर और दूसा जो वह सौफ्ट्वर है मैं यूज करने वाला हूँ आफ्टरफेक्ट तो इन दोनों की हल्प से हम लोग 3D डिजाइन को बहुत ही इजी मैथड के अंदर क्रेड करेंगे तो मैथड बहुत ही इजी होने वाला है और वीडियो बहुत इंटरस्टिंग तो इस तक के लिए जो है वीडियो को कम से कम आप पूरा का पूरा देखें और जो चैनल पर नहीं है तो चैनल को सस्क्राइब जरूर करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिविकेशन उनको मिल सकें तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को करते हैं हम लोग शुरूरू मैं आ गया हूं यहां पर आलिस्टेटर में तो यहां पर आप न्यू फाइल ले सकते हैं फाइल आप उस साइज में ले चिस साइज की जो है आप कम्प्लीट कॉम्पोजिशन बनाना चाहते हैं यहां पर मैं मालीजिए अगर 4.8 एलरी की बात करूं तो 2400 इंटू 843 ता मै मैं इसके उपर क्लिक करता हूं आप यहां से जो है अलग अपने कस्टम तरीके से भी इसको बना सकते हैं कि आप कौन सा पिक्सल यहां पर काफी जो है आपको सेंटीमेटर मिलीमेटर वगरा दिये जाते हैं तो आपने हमेशा पिक्सल को स्रेट करके रखना है क्योंकि हम ल ian then create पे चले जाएं आपके पास इस स्टाइप की ऐक option से आजाती है पूरी की पुरी complete अब आपका करना क्या है सबसे पहले जो है यहां से जो rectangle tools लेना है rectangle tools लेने के पाल जो फिल है फिल को अपने आफ कर देना है, फिल के उपर क्रॉस कर देना है, यह जो ब्लैक है, यह स्टॉक हमारा रहेगा, और इसके उपर अगर मैं राइट क्लिक करता हूं, तो आप से विथ एंड हाइट पूछा जाता है, तो सेम जो हाइट हमने विथ उसके अंदर फिल की थी, 2400 and 840, यहां पर भी हमने सेम का सेम साइज यहां पर फिल कर देना है, तो यह देखी, इस तैफ से जो है, हमारे पास एक बॉक्स सा बनकार रडी हो जाएगा, यहां के प्रॉपर्टी में जाते हैं, और यहां पर एलाइंस पे जो क्लिक करके, इसको एको सेंटर में रिके आते हैं, और अगर जो अपना पिछला पेज लिया था, वो भी 2400 and 840 का लिया था, अप अपने यहां object में जाना है, object में जाने के बाद यहां पार में जाने का, split into grid पर चले जाना है, तो यहां पर मैंने एक जो पैनल से लिये थे, हैट के अंदर 7 पैनल, 7 पैनल का बनता है 840, तो 7 पैनल मैं यहां पर फिल करता हूँ और 20 पैनल के अंदर फिल करता हूँ कि मेरी लखाई जो है 20 पैनल की लेंथ थी ठीक है इसको अगर मैं प्रिवू आउन करूं तो यह देखो यह एक सिंपल सा यहां मैं गिरिड बनाके इन्होंने दे दिया है करने के बाद यहां पर जाएंगे अब्जेक्ट के अंदर यहां इस लौक पर जाकर इस पो सेलेक्शन को लॉक कर देंगे तो अब यह इदर उदर नहीं हो सकता यह इस पर वोपर हम लोग कोई भी डिजाइन करेट कर सकते हैं अपने अकॉडिंग देखेंगे चुटा से एक डिजाइन करेट करके देख लेते हैं पैंटूल लेता हूं आप कोई भी डिजाइन कैसे भी करेट करें लेकिन मैं यहां से यहां पर चार पैनल्स मैंने चोड़े एक दो त्लिम चार और यहां पर और सिंपले यहां कुछ नॉर्मल से एक डिजाइन क्रेट किया अब सबसे पहले तो काम क्या करेंगी इसके फिल्ट यहां पर क्लिक करेंगे और यहां पर जाएंगे आप इसको इंसाइड कर देंगी तो इंसाइड करने से फाइदा यह है आपके जो पैनल से वो जो है रेडी वॉल के अंदर अंदर आपको शो होंगे चलिए यह हमने कर लिया और यहां पर देखें दो टूल्स हमें यहां पर अवेलिबर होती हैं एक होता है सेलेक्शन टूल्स और दूसा होता है डारेक्ट सेलेक्शन टूल्स तो हमने क्या करना है डारेक्ट सेलेक्शन टूल्स को देना है क्योंकि डारेक्ट सेलेक्शन टूल्स होता है जो हम लोग एक एक और को है अपने तरीके से मूव कर सकते हैं या मोडिफिकेशन कर सकते हैं तो सबसे पहले मैं करता हूँ और इसको यहां से लेकर अंदर तक मैं करता हूँ यहां कफिया है इसके इसको अंदर तक किया उसके बाद इसको दोता हूँ और इसको भी मैंचे करता हूँ अंदर तक लेता हूं तो यह देखिए एक करम भढ़ गया सेम हम यहां पर भी करेंगे ऐसा ही और दूसरा हम लोग यहां पर भी करेंगे कुछ ऐसा ही यह मेरा एक डिजाइन यहां पर क्रेंगे हो गया यहां से रेक्टेंगल पर क्लिक करके यहां पर मैं एक काम और करता हूं यहां से त्री पैनल्स का मैं लेता हूं और हाइट में सेम ले लेता हूं यहां 720 लेते हैं और इसको में जो है टोके करता हूं तो यह सबसे पहले तो आप इसको यहां पर देखें यहां पर लेकर आगए दूसरा काम एक काम और करते हैं इसको हमने बनाना है करव में तो क्या करेंग उपर से जो है यह राउंड बन गया पीचे से सेम था उपर से राउंड बन गया तो यह मेरे पास दो रिजाइन यहां पर फ्रेट हो चुके हैं फेडाल के लिए मैं इस दो ही डिजाइन बनाता हूं क्योंकि ज्यादा बनाते रहेंगे तो वीडियो बहुत लंबी होगे तही करने के बाद आप क्या करेंगे यहां से जागेंगे और यहां पर जो है आपका जो है कोई भी सेटप जो है यहां पर लेकर आजाएंगे दोनों को उठाकर आप यहां पर लेकर आजाएंगे अब बात करेंगे कि यह दोनों सेटप हमेरे पास रेडी हो चुके हैं अब यहां पर आप लेयर में जाएंगे तो आपके पास एक ही लेयर के अंदर रे बनाए अतनी अलग अलग लेर्स यहां पर आप बनाकर एक यह design को एक layer के अंदर रखे तो मैं एक design को उठाकर layer number 2 में डाल तो अभी दिखें layer एक के अंदर मेरा एक design है यह वाला और दूसरी layer में open तो इसके अंदर मेरा यह वाता तो मेरे पास क्या हुआ कि दोनों लेज के जो है अलग लेज के अंदर दोनों डिजाइन आज़िते हैं तो जब हम लोग इसको सेव करेंगे तो ग्रिड हमारा उसके साथ में सेव हो जाता है तो इस चीज़ का ध्यानक है कि आपने ग्रिड सिर सिर्फ डाइमेंशन को चेक करने के लिए या प्रोपर तरीके से बनाने के लिए यूज किया था अधरवाइज आप उसकी ज़रूरत नहीं थी ओके चलिए यह क्लियर हो गया अब आप क्या करेंगे फाइल में जाएंगे दोनों को सेलेक्ट करें सेलेक्ट करने के बाद यह से इसको सेव कर सकते हैं यह करता हूं जो है अब ही खतम हो चुका है अभी मैं क्या करता हूं चाहता हूं जाता हूं अर्ट्रफैक्ट पर सब्सक्राइब करते हैं इसको इंपॉर्ट करते हैं इंपॉर्ट पर आपको कंपोजिशन ही रखना एंड इसको करते हैं सब्सक्राइब करते हैं यहां इसको बना लेते हैं तो सबसे पहले क्या लेकर आता हूं यह मैं सेंटर का पॉइंट्स लेकर आता हूं इस लेयर के इंदर हमें चेज कैसे करना है या 3D में कैसे करना है तो सब्सक्राइब करेंगे और यहां से क्रेट चेप्रॉ्प्र लेयर इसमें जो है हम अपनी मर्जी से इसको क्रेट कर सकते हैं अपनी मौडिफाइट्स इसका कर सकते हैं यहां से हमें चेप्र लेयर पर क्लिक कर देना है तो कुछ बढाती हैं और यहां से आपको बढाते हैं यहां से आपस पो इसको आपंस करनें और इसको बढ़ा देए इंदेने आप नहीं बढ़ाएंगे तो भी ठीक है अगर बढ़ा देंगे तो और थोड़ा सा यूनिक कंडेंट बन जाएगा अगी देखेंगे थोड़ा सी भार की तरस चला गया है यह सब आप अप्शन्स खतम हो जाता है माटेरियल सॉप्शन्स में आजओ में आप ने अगया है और यह सब बोड़ करने के बाद में जो है आप चलिग वसी में ऊसके बाद भी उसमा पार्फ निपक्वा है हमारा अब देखो उप्र की तरह हमारे मैटल की टाइप साइक शाइनिंग टाइप का यहां पर ग्रेट हो चुका है आप करना क्या है इसके बाद में जो है मैं कोई विजुल्स लेता हूं अपने अकॉर्डिंग आप अच्छा सा विजुल्स ले ले मैं यह विजुल्स ले लेता हूं और यहां से इसको यहां पर ट्रैक कर देता लगा करने के बाद़ा करना आप उसको क्या है इसको बन कर देना और आप इसके ब्लर तेखे आएंगे listen blur इसके ड्रेग कर देनी है ठीक ब्लर डालने दिया न्यू जो जाने के बाद यहाँ पर लेते हैं यहां पर लेते हैं अगर आप पास आएगी अध्रवाइस आपको ये शोन नहीं होगी तो ये चीज़ का ध्यान रखे लेना इंवार्मेंट लीट यहां पर आपसे जो एंडर पूछा जा रहा है सोर्सूर्स की जगा पर आप क्या करेंगी यह जो हम यहां पान नीचे विजूल स्टाला है इसको इसको स्लेक्टर देंगी तो जैसे विजूल स्लेक्ट करेंगे तो आपके पास कुछ इस टैपकर डिजाइन फ्रेट हो जाएगा प्रास्फर्म में जाएंगी उहां को थोड़ा सा चीन करेंगी देखेंगी कि हमें कुछी लुक के अंदर जो है वह अच्छा लग रहा है तो थोड़ी सी दार्क है देखेंगे तो इस ताइब का लाइफ देखेंगी यह लुक के अंदर चले जाते हैं के राब यहां से ढाते हैं हम लोग और आजस्मेंट लेयर के अंदर अजस्मेंट लेयर सेलक्त कर लेते हैं और यहां हमारा विजाइन जो है वो गोर्डन में और शाइनिंग के अंदर रैडी हो चुका है ठीडी के अंदर आपका ऐसा नहीं क्रेट हुआ देन उसके बाद में चलिए यह आपका क्लियर हो गया देन उसके बाद में हम लोग क्या करते हैं अभी यहां से खता में हुआ है और इसी को जो है हम लोग प्रजेक्ट में करते है तो रहे से लेट और लेता हुँ और सेम साइस की लेते है ओकी और इसके बाद में यहां से पहले में यह कर चुका हूं अभी यह सेंगी है तो मैं सेंग को लेकर आता हूं करना है यहां से इसके कलर को वाइट कर देते हैं और इसको बना देते हैं 3D में जाने के बाद जो आपने जो पहले जाने के बाद आप हमारे पास यहां पर आ चुका है और अभी देखिए यहां थोड़ सा यह कट रहा है तो आप इसको स्कूर करें हरी कासा आपने स्केरें इसके बाद आपने स्कूर के साथ में आ चुका है विद बलर के साथ में आ चुका है कि बलर की वैल्यू सेम ही रहे यहां से आप मिया ने चले जाएं यहां से लें आपको लाइग लाइट पर एन्वार्मेट लाइट तें ओके करें ओके करें पूला को सुछर्ण में अब तरह चैसी जो है अए कर्दशक्र को साथ में आपसी इसको में आप। करें इसको ठोड़ासा, I think this is good, तो यह आपके सामें इस टाइप का डियाइन पर रहा है, हम अगर मैं इसको प्ले करके देखें, तो कुछ इस टाइप का हमारा 3D में यहां से प्रजेक्टर में जाकर फिर दुबारा जो है एक न्यू कंपोजिशन बनाएं, और सेम साइज की, अब यहां से कंपोजिशन नंबर 1 और कंपोजिशन नंबर 2, यह जो कंपोजिशन 1 है, 2 है, इनको हमने लेना है, उसके पहले लेते हैं 1 को, यह आ गया और नंबर उ सेंसर में है, हमने जो है, इसको थोड़ा सा एरो बेटन के साथ में, इस सैडन करता हूं, यह कांद करें, आप जो है, एलाइन्स के साथ में इसको क्या करें, एलाइन्स के साथ में इसको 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 लेकर आजाए, इसको लेकर आजाए, इसको लेकर आजाए, इसको लेकर इन दोनों के बीच में कराएं, पहले आप यह वाले को set करें, उसका करने चरकी इन दोनों के बीच में जो है gap आपको में जाएगा बराबर से देखने के लिए कि कितना gap चाहिए, इन दोनों को select करो और pre-compose करदो, यहां से, ओके, और यहां से control करदो, और फिर द्वारा इसक कर दो, आप चाहिए, आप चाहिए, आप चाहिए, आप इसमें create कर दा होगे, बहुत ही easy method है, तो आप इसके अंदर भी, आप इसको create कर सकते हैं, बच में जो यह देखें, यह जो आप shapes अगर आद देख रहे हो, यह proper तरीके से जो है, unique तरीके से और एक professional तरीके से जो बनत होगा आपको, कि जो है, illustrator के अंदर जो है, यह best बन जाती है, इस type से जो है, आप 3D DN को create कर पाएंगे, बहुत ही easy method के अंदर, तो यहां तक जो इसने video देख लिया है, और video अच्छा लगा है, तो video पे प्यारा सा comment जरूर करके जाएं, video को like करके जाएं, video को share करके जाएं, तो में उते हैं ऐसी नई video के साथ में तक तक के लिए, take care and bye-bye.